आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कुछ मज़ेदार अप्लिकेशन के विशाय में, कुछ फ़नी एंडराइड आप्स के विशाय में, जिसको सभी लोगों को ट्राइ करना चाहिए अपने फोन में, जब कब कभी आप काम करते हुए बोर हो जाते हैं, तो कुछ ऐसे आप स ज़रूर ट्राइ करना चाहेंगे, यदि आप सेक्यूर्टी को लेकर के एलाट रहते हैं, तो उसके लिए भी यहां पर एक अप्लिकेशन आपको देखने को मिलेगा, हलो एंड वन सगेंड वल्कम टू मैं मनिस्टाग यूट्व चैनल, मैं हूं मनिस, इस वीडियो में हम सबसे पहले एक अप्लिकेशन की बात करते हैं, नमबर वन पे वह एफ है रेडियो गार्डन, जी हाँ यदि आप एफम को सुनते हैं, जो रेडियो के सवकीन हैं, उनको यह अप्लिकेशन जरूर ट्राइ करना चाहिए, यह काफी अमेजिन अप्लिकेशन है, अक्सर आपने देखा होगा कि जितने भी रेडियो चैनल्स होते हैं, उसमें जो रेडियो के प्रोग्राम्स होते हैं, वो नियर अबाउट के प्रोग्राम्स होते हैं, जैसे अगर आप वराटसी में रहते हैं, या अलाहबाद में रहते हैं, या यूपी में रहते हैं, तो लगभग आप एक application install करना होगा जिसका नाम है Radio Garden तो आप यहाँ पर सर्च करेंगे Radio Garden यह काफी Imagine application है इस application को आप यहाँ से install कर सकते हैं इस तरह से interface दिखेगा आप simply इसको install कर सकते हैं इस इंस्टाल करने के बाद जब इस app को आप open करेंगे तो कुछ इस तरह से interface आपको दिखेगा इसमें आपको allow करने के लिए option देगा allow Radio Garden to access this device location आप इसे जो है allow कर सकते हैं क्योंकि यह location मांग रहा है इसका मतलब यह है कि अगर आप किस country में है सबसे पहले या locate करेगा तो इसको आप allow कर सकते हैं जैसे while using the app only this time deny तो आप while using the app को क्लिक कर सकते हैं simply उसके बाद यहां पर दिखेगा प्रेस प्ले टू स्टार्ट रेडियो गार्डन तो आप सिंप्ली इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद इस तरह का आपको interface दिखेगा यह एक globe है यह पूरे country के FM radio channel को जो है एक साथ यहां पर interface में लाता है जैसे यहां पर यह इंडिया का जो है बंसवारा जो है फ्ले हो रहा है उसके बाद आप जो है डिफरेंट डिफरेंट लोपस भी सेलेट कर सकते हैं जैसे इंडिया का मैप है अब यह गाजीपूर का radio station जो है इसमें broadcast कर रहा है इसके लवा आप डिफरेंट जो है locations को भी सेलेट कर सकते हैं यह धाका बंगलादेश का FM है इसके लवा अब जो है और भी अदर्स जो है जो भी आपको FM radio जहां का भी पसंद हो इंडिया में वहां का स्वेट कर सकते हैं जैसे हर्याडा को और मिध्या के लवा दूसरे country के भी जो है FM Radio Channel को select कर सकते हैं, जैसे जैसे यह दूसरे कंट्री का मुकाचेव का FM Radio Channel है, इसके लब आप अदर और भी FM Radio Channel को select कर सकते हैं, यासे यह बेल्जीयम का FM रेडियो चैनल है यह रेडियो चैनल नगरफ दिल्स का है आप यहां से इस तरह से इस तरह से ग्लोब व्यनजिते को कॉस्ट्माइज करके रोटेट करके किसी भी कंट्री अब पर आप यूरॉप़ाई कंट्री में आ सकते हैं जैसे नौर्वे कंट ब्राड़कास्टिंग हो रही है यह यह से के अधियोंबस रिडियो चैनल है यह यह से के डेक आप का जो है आप डिफेरेंट डिफेरेंट टाइप के जो है जिस कंट्री का आपको फ्म चैनल सुनने का मन कर रहा हूं उस लगा फॉर्स्ट अप्लिकेशन आए बात करते हैं न तो उसके लिए जो भैतरिन अप्लिकेशन है उसको आप लोग ट्राई कर सकते हैं प्ले स्टोर पर उस अप्लिकेशन को आप सर्च कर सकते हैं उसका नाम है who touched my phone तो आप सिंपली इस पर लिखेंगे who touched my phone तो इस तरह से आपको इंटरफेस दिखेगा आप यहाँ से simply touch कर सकते हैं तो जैसे हमने इस पहले से इस फोन में इंस्टाल किया हुआ है तो इंस्टाल करने के बाद simply आपको इस अप्लिकेशन को open कर लेना है जब आप उपन करेंगे तो इस तरह से आपको इंटरफेस दिखेगा आप इसको next कर सकते हैं next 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 करते जाएंगे लास्तमी से फिनिस करेंगे इस तरह से आपको इंटरफेस दिखेगा यहां पर लॉक के रूप में एक आपसन बना हुआ है यहांपर simply क्लिक करेंगे तो इसके बाद ऐसको इसको simply बैक कर सकते हैं लिए करने के बाद इस को जैसे का अब अवेत favor कर दिया और फोन को और जब वी कोई अश्ड़ करेगा जैरो सिए उठाय को तो यह आटमाटीकिश अइसका जो फ्रंड कामरा फोन का सका और यह बताता है कि किसने फोन को आपको टॉच किया हुआ है इसको चेक करने के लिए आप इस अप्लिकेशन को जाएंगे किसी ने इस फोन को टॉच किया था तो आप इस अप्लिकेशन को कितने भी टाइमस पर इसको ट्राई करेंगे तो इससे तर्ड ताइम तक दिखा देगा कि आपके फोन को टूछ किया किया किसने अपकी फन का इस्तिमाल किया हुआ है कि इसके बाद हम बात करते हैं थाइड्ड ऑप्लीकस्ण की विषय में इस अप्लिकेशन का नाम है फ्लूट-सयमृweg तो आप simply play store पर जो है fluid simulation के नाम से एक application इस्टाल कर सकते हैं fluid simulation तो इस तरह से fluid simulation free के नाम से आपको show करेगा आप इसको जो है install कर सकते हैं यह काफी creative simulation application है तो simply आप यहां से इसे open कर सकते हैं जैसी आप इसे open करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा यहां पर बाई प्रियों यह एड़ अर्वटाइजमेंट आ रहा है तो इसको आप यहां से cross कर सकते हैं अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं तो इस तरह से आपके phone पर इस तरह से अप्रिकेशन है आप इसमें यहां पर टच करके इसके सेटिंग्स को एक्सेस भी कर सकते हैं जैसे इसमें डिफेंट डिफेंट टाइप्स के समलोसन दिखा हुआ है दिखाया हुआ है तो आप जैसे यहां पर क्लिक कर दिए तो इस तरह से समलोसन आपको दिखाये देगा वाल पेपर्स को चेंज कर सकते हैं तो यह काफी ज्यादा फानी अप्लिकेशन है तो फ्रेंड्स यह थे बेश थ्री अप्लिकेशन आज के इस वीडियो में इन तीनों अप्लिकेशन को आपको जरूर एक बार ट्राई करना चाहिए होग कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा थैंक्यू